वेल्कम फ्रेंड्स साम के साढ़े साथ बच चुके हैं और आपकी जीरो लेबल गड़ित सुरू हो चुकी है कल की क्लास में आपने देखा था अभ्यास्टू का सीख आप इस समय पढ़ रहे हैं कच्छा साथ की गड़ित यानि सेबंत ग्रेड की मैद हम लोग इस समय पढ़ रहे हैं फ्रेक्षन फ्रेक्षन में एडिशन मल्टिपल एड सब्स्रेक्षन तो आज हम देखेंगे फ्रेक्षन का मल्टिपल लेकिन साधारण मल्टिपल हम लोग नहीं देखेंगे इसमें चिलने का काफी बड़ा खेल होता है देखिए यहां माइनस 9 अपान 8 है फिर into minus 32 upon minus 3 तो यह होगा क्या minus 9 upon 8 वैसे रहेगा into की जगा पर वैसे हो जाएगा नीचे भी minus उपर भी minus तो minus minus प्लस हो जाता है अगर दोनों तरफ रहता है तो answer में यह इतना बन जाता है ठिक है अब चाहे तो आप गुड़ा कर लीजिए तो आजाएगा उत्तर बाद में इसको सिंप्लिफाइग करें लेकिन पहले काटना असान होता है तीन इकम तीन तीन तरीक का नव और यह कर जाएगा तीकम आठ आठ चोग तीस तो यह हो जाएगा माइनस तीन नीचे एक इंटू यह चार बटा ए कुल्मिला करके फाइनल में आ जाएगा माइनस बारा ठीक है तो इसको नोट कर लीजिए या लीक लीजिए यह आपका पहला सवाल हो चुका है दूसरा सवाल देखिएगा माइनस थर्टी टू इंटू माइनस सेबन अपान थर्टी सिक्स इसको कैसे करते हैं गौर करिएग देखिए इसमें भी चिन का ही कमाल है यहां पर देखिए माइनस थर्टी टू है इंटू माइनस सेबन अपान थर्टी सिक्स तो करेंगे क्या अगर यह कट रहा है तो काट दीजिए क्योंकि यह उपर है इसके नीचे आप एक लिख सकते हो है ना तो यह चार से कटेगा चा तो यह हो जाएगा माइनस अथ गुड़ा माइनस साथ बटा नौ है ना इतना सही है ili eispie आग्यार आपक्या करेंगे इसमने मैं टिपल कर लिजिए जो भी है ऑट सते चपपन माइनस का गुड़ा माइनस में होगा तो प्लस में हो जाएगा चपन और यह नौ कटेगा नह यह आपका अंसर हो जाएगा है ना समझ में आया नोट कर लीजिए यह दूसरा सवाल भी आपका completely हल हो चुका है आपके परिक्षाओं में यह सवाल आते हैं और बहुत ही माइने रखते हैं यह बहुत ही महत्वपुर्ण कुश्चन है यह सिम्पलिफिकेशन की देश्टी से है ना अगला देखिए माइनस इसमें तो नहीं लगा 7,56 को माइनस 24 से गुड़ा कर ये तो कैसे गुड़ा करोगे माइनस 7,56 वो सुरी माइनस नहीं है मल्टिपल वो बराब लगा लिजिए गुड़ा करने का मतलब इसमें गुड़ा कचिन लगा दो और यह माइनस 24 बस यह करना है यहाँ पर गुड़ा भी है माइनस भी है करेंगे क्या बिल्कुल नहीं गपराना इसको काट तु 4 से यह चार छे से काटेंगे 6 चोग 24 उपर 4 आएगा यह आपका 7 बटा 1 गुड़ा क्या बनेगा यह माइनस 4 उपर उपर का गुड़ा कर लेंगे 7 का चार में 28 आएगा और माइनस लगा है तिसलिए माइनस में आएगा मतलब फाइनल में माइनस 28 आएगा समझ में आया ना तो नोट कर लीजिए हो गया इतना है ना लेकिन इसमें अगर कुछ कड़बड है तो बता दीजिएगा अगर कोई confusion है तो आपनी संकोछ बोलिएगा नहीं तो फिर हम लोग आगे चलते हैं देखिए ये बिल्कुल simple से सवाल थे जो आप लोगों ने देख लिए आप देख रहे हैं कच्छा साथ की गडित मैं फिर से बता दूँ आपको अब आज टू का ई देखिए टू का डी खतम हो गया तो अब आज टू इए यह एक्सरसाइज टू इए में कोई फ्रेक्शन इधर भी है कि टू अपान माइनस 5 इंटू माइनस 3 इपान 4 इधर है माइनस 3 इपान 4 इंटू आप माइनस 5 मतलब केवल हेर फेर हुआ इधर का उधर तो अगर इसे आप हल करोगे तो उतना ही आएगा यह देखिए दो एकम दो दो दूना चार तो यह हो जाएगा माइनस 3 बटा माइनस 10 और यह बीच में बराबर यह भी कट जाएगा दो दूना चार दो एकम दो तो माइनस 3 बटा यह माइनस 10 यह भी आएगा कहने का मतलब final में 3 बटा 10 बराबर 3 बटा 10 आएगा दोनों बराबर है ना इसलिए क्या है ये लिशेंगे सत्य है मतलब कि ये इसके बराबर हो सकता है करम निम्य नियम के according है ना कच्छा 7 की गड़ी तब भ्यास 2 का ई का पहला सवाल हो चुका है इसको दिखाना था कि सत्य है क्या सत्य है दोनों बराबर है कि नहीं है तो बराबर है सत्य है अब यास 2 ए का दूसरा सवाल है कहरा कि गुड़ा की किरिया करके सत्यापित कीजिए तो देखिये, ये जुनाकी किरिया करके सत्याफित कीजिये, मतलब proof कीजिये, ठीक है, तो काइसे इसको prove करना है कि ये बराबर है की नहीं है, आईए देखते हैं, LHS equally RHS इसको लाना है, तो चलो हाई ले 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 लेते हैं, इसमें एक पार्ट इधर अल करते हैं, यह कुछा है तो यह माइनस ग्यारा बटा यह भी क्या हो जाएगा ? ताट चोपर 20 देखिए एलचेस बराबर आरचेस आ गया ना यहां पर लिख देंगे हैंस प्रूब्ड यह सिद्ध हो चुका है कि दोनों बराबर है इसके बाद आगे देखिएगा अगला सवाल देखिए आपके सामने आ चुका है अब आस्टू का ए का तीसरा सवाल नंबर यह है यह मतलब दूसरे का तीसरा पार्ट इसको सिद्ध करना है कि यह इसके बराबर है मतलब बीच में बराबर लगा है दोनों पार्ट बराबर सिद्ध करके दिखाना है यह आपक यह पहले जैसे लगा है वैसे उतार लेंगे बोर्ट मास्क के रूल के अकॉर्डिंग चलेंगे पहले कोश्टक के अंदर का पार्थल करेंगे और फिर बाहर का तो अंदर का जो है यह आठ बटा साथ हो गया इंटू यह हो गया एक बटा दो और फिर क्या होगा यह कोश्टक खुलेगा आपका, यह कोष्ण कोलेगा, तो यहां पर गुड़ा का चिन है, आप क्या करेंगे, गुड़ा का चिन आप लगा रहने दीजीये, पहले चाहें, तो गुड़ा कर लीजी, पहले काच लीजी, तो पहले काट लेंगे, तो 2 k phon 2, 2 2 4, मांच से बार इशार माइनस दो है ना case में गुड़ा करोगे तो क्या जाएगा एक का मत लिखी ऑफि का यह था कर दो चोटा मुड़ा हो गया है ना कर आप अब बराबर इसको अभी मत करिंगे अवैं इह तरे वाला हल कर रहें अब ये कोश्टा भी खुल जाएगा बड़ा वाला तो क्या करोगे यह 8 से 3 तो कटेगा नहीं ना 2 से 3 कटेगा ना 8 से 7 कटेगा ना ही 7 से 2 कटेगा तो सिधा गुड़ा होगा 8 दूना 16 माइनस यह भी माइनस यह भी तो प्लस में आएगा 7 तरीक यह कैस 16 बटा यह कैस माइनस 4 पटा 7 इंटू यह बाहर है माइनस 4 पटा 3 4 का 4 में गुड़ा 16 होगा एक ही तरह का 4 लिखी है हाँ जगा अलग अलग तरह का लिखने पर आपको कंफ्यूजन होगा है ना और यह सार्थरीक यह कैस देखें 16 बटा यह कैस और यह भी 16 बटा यह कैस हाया है ना दोनों में थोड़ा सांतर था इसमें माइनस 8 पटा 7 से गुड़ा था ब्रेकट में एक बटा 2 इंटू माइनस 4 पटा 3 था इसमें ब्रेकट में था माइनस 8 पटा 7 इंटू 1 पटा 2 बाहर था माइनस 4 पटा 3 यह क्रम भी निमिये नियम पर डिपेंड करता है गुड़ा का क्रम भी निमिये नियम होता है जैसे अगर आपको तीन को गुड़ा करना है आठ गुड़े तीन गुड़ा दो इसको भिन में लिख लीजिए ये अगर ऐसे करना है तो आप इसको एक बार में ऐसा कर सकते हो आठ बटा तीन और धन तीन बटा साथ गुड़ा कर दीजिए इसमें दूर बटा पांच से और चाहे तो इसको ऐसे कर लो दो बटा पांच धन तीन बटा साथ और गुड़ा कर दो इसमें आठ बटा तीन से मतलब इसका इसका मतलब एक हुआ क्रम नियम के अकॉर्डिंग यह अंदर के बाहर बाहर के अंदर हो सकते हैं यह स्थान बदल सकता है समझ गए तो दिख लीजिए उमीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा है ना देखिए मित्रों सिंप्लिफिकेशन का एक बहुत ही महत्वपूर्ड पार्ट आपके सामने है कच्छा साथ की गडित में अभ्याज टू का ई का ये कुश्चन नंबर है आपका छठा का पहला द्यान दिजिएगा इसके थी तरह का इसमे के सभी पार्ट होंगे इसको लगाने की बाद हम तू क्यी खतम कर रहे है पहले तो हम जितने भी कोश्टक लगे उनको खतम करेंगे और जो चिन हैं उनको दीरे दीरे मैनिस करेंगे एक तरफ से मतलब कम करेंगे तो देखिए सबसे पहले कोश्टक है तो ये माइनस तीन हो ऐसे लिख लिजिए और इन्टू ये कोश्टक का चिन आप हटाएंगे तो माइनस का गुड़ा करेंगे माइनस तीन में तो माइनस माइनस क्या होगा, प्लस हो जाएगा, यानि ये प्लस हो गया, और फिर आप 10 का 3 में बुड़ा कर दोगे, 3 हो जाएगा 30, और बटा ये क्या हो गया 9, ये इतना हो गया पूरा, लेकिन इससे आसान तरीका एक है, उसको देखिए, ये तो आप बुड़ा कर लेंग और बुड़ा, ये माइनस 10 बटा क्या हो गया, 3, छोटा हो गया ना, अब इस लाइन में इसको ऐसे लिख दीजिए, ये 18 बटा क्या हो गया, माइनस 5, देखे उपर भी, माइनस नीचे भी माइनस तो क्या होगा, खतम हो जाएगा, माइनस का चिन नहीं है, सारा वावाल ख ये देखे या, नीचे माइनस है, बाकी सब तो सही है, आप क्या करेंगे, इसमें जो भी कटे काट दीजिए, ये 6 से 18 कर सकता है, 5 से 10 कर सकता है, आप इसको काट सकते हो, बस इतना ना करना, कि बगल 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 वाला मत काटना, कि 5 से 6 इसको काट दो, ये 3 से 6 काट दो, लेकिन आप इस 6 से इस 10 को काट सकते हो, इस 18 से इस 3 को काट सकते हो, बट नीचे नीचे का या उपर उपर का मत काटना, एक उपर का हो, एक नीचे का हो, चाहे वो यहां सीधे पे हो या ना हो, तिर्छा पिर्छा काहीं से भी काटिए, आप इस 6 से इस 10 को काट सकते हो, इस 3 स सब्सच्च्च अगर खटतो लेकिन इस पांच से अठारा को कार सकते अगर खटतो लेकिन दस से अठारा नहीं कार सकते क्योंकि दुन बगल बगल है ठीक है तो इसको भी काट दीजिए पांच इंकम पांच चिन वही लगा यह जो लगा है माइनस था इसके माइनस और यह पांच दून अधास अब यह नया एक दिन्द बन गया यहां पर क्या बना कि एक मिनिट देखी हिए आस। हुआ हमने गुड़ा कर दिया है ना घुड़ा करने के बाद काटा है अभी इसको मत लिखिए क्योंकि अबने काटा है पहले लिखती है तो आप जो बचा उसको लिख लो बात में बुड़ा करते हैं माइनस एक गुड़ा, यह माइनस दुई बटक 3, और गुड़ा, यहां 3 बचा है, पीछे माइनस एक, और गुड़ा, यह 6 कट गया है, तो एक बटक बचा, है ना, आप गुड़ा कर लेजिए, दो का, एक में तो दो एक कम दो, चुकि माइनस माइनस था, इसलिए फ्लस हो ग ठीक, तो इसका कोई मतलब नहीं है, अब आप 3 से 3 भी काट सकते हो, फाइनल में 2 बटक आएगा, माइनस एक, और माइनस एक से कोई मतलब नहीं है, लास्ट में माइनस दो आएगा, समझके न, देखे सवाल कितना बड़ा था, और कितना आसान तरीके से इसमें माइनस दो पा गया, तो ये तरीका होता हल करने का, अगर आप तरीका लगाते हैं, तो बहुत आसानी से हल कर ले जाएंगे, नहीं समझ में आज तो थोड़ा सा पीछे करके वीडियो को फिर से देखिएगा, समझने की कोशिस करिएगा, ठीक है न, कोई दिक्कत तो नहीं है, अगर को जीरो लेबल लिख कर आवस से भेजें, जीरो लेबल लमायत मतलब जे या लियाम भी लिख कर भेज सकते हैं, क्लास जॉइन करें, जिसे आपको डेली क्लास मिल सके, समझ में आए न, तो आज के लिए बस इतना ही, आप सभी को बहुत बहुत सुक्रिया, इस क्लास को लाइ को ही मिलती है, तब आप लोग से यह मत करियेगा, ठीक न, तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, मतलब याद रखेगा टाइम क्लास का जो है, साम को साड़े साथ बज़े से सटर्डे संडे को छोड़ करके, हर दिन होता है, कुछ सटर्डे को भी कलास होती है, तो चलते हैं इस कलास में बस इतना ही,